Welcome to Fantasy Council. Rajasthan versus Mumbai Indians. या पहले एक बार बात कर लेते हैं हमारे सुपर संडे की। देखो कल जो मैच हुए थे, दो मैच हुए थे, डबल हेडर था, संडे का दिन था, और मैंने अपने थंबनेल के टॉप पे क्या लिखवाया था कि आज कराऊंगा सबका सुपर संडे। और आपका सुपर संडे मैंने कैसे कराया, सबसे पहले अगर आप नए आए हैं तो इस बात को मेरी बहुत ध्यान से सुनना, अगर आप नहीं सुनेंगे तो दिक्कत हो जाएगी, सच में दिक्कत हो जाएगी। अगर आप कमाना चाहते हैं, हर चीज करना चाहते हैं, एक मिनट का अगर आप ज्ञान सुन लोगे बहुत कमा लोगे इस पूरे आईपीएल में। अब आप समझना मैंने कल आपको क्या बताया था, डबल हेडर था, एक मैच में हमने खेली फैंटेसी, पहले वाले मैच में डबल हेडर में, हम्म फिर क्या होता है उसके बाद, हम पहले मैच में फैंटेसी में बढ़िया प्लस होते हैं, क्योंकि मैंने भुवनेश्वर कुमार वगैरह सारे प्लेयर वहां से ड्रॉप कर दिए थे और गुजरात टाइटंस के सारे प्लेयर ले लिए थे। हमारा कैप्टन स्मॉल लीग में था शुभमन गिल, जिसने सबसे ज्यादा पॉइंट्स दिए कैप्टन लिस्ट में। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा ग्रैंड लीग का कैप्टन निकला, लेकिन सबसे ज्यादा पॉइंट्स कैप्टन लिस्ट में दे दिए। लोगों के क्या थे, मार्करम, ओमरजाई, क्लासेन, सबसे ज्यादा पॉइंट गिल ने दिए, जिस वजह से मैं फैंटेसी में बहुत जीता। और मैंने अपना डिफरेंशियल पिक साई सुदर्शन को रखा हुआ था, जिस वजह से मैं नहीं हारा, और साई सुदर्शन लेने की वजह से मैं फैंटेसी में एक तरफा जीता। अब सेकंड मैच होता है दिल्ली वर्सेस चेन्नई। मैंने आपको क्या बोला, भाई पिच रिपोर्ट मुझे समझ नहीं आ रही है, क्यों? क्योंकि ऋतुराज गायकवाड़ ने बोला कि ये टू पेस विकेट हो सकती है, और ऋषभ पंत ने बोला कि ये एक गुड बैटिंग विकेट है। तो अब सुने तो किसकी सुने? तो जब मैंने ये कहा, मैंने कहा चलो भाई हम इसमें फैंटेसी नहीं खेलेंगे, ट्रेडिंग करेंगे। और मैंने क्या बोला, दिल्ली को प्लस करते जाओ। दिल्ली हम प्लस करते गए, प्लस करते गए, प्लस करते गए, बहुत मोटे तरीके से पहली बॉल से मैच के। और फिर हमने बीच में ही अपने शेयर्स सेल करके, कैश आउट करके बोथ साइड प्रॉफिट कमा लिया। हम मैच के आठ ओवर हुए थे तब हम लोग ऑलरेडी प्रॉफिट में आ गए थे। ये होती है ट्रेडिंग पावर, ये होती है फैंटेसी पावर, ये होती है Fantasy Counsel की पावर। तो आज वाले मैच में अगर कमाना है तो पूरी वीडियो को ध्यान से सुनना। और मैं उन लोगों को अभी जवाब देना चाहता हूं, भाई बहुत लोग हैं कहते हैं हमें समझ नहीं आया आपने क्या, हम सिर्फ फैंटेसी खेलते हैं। तो खेलो, मैंने कब मना किया? जिसे ट्रेडिंग नहीं करनी, मैं कौन सा हाथ पकड़ के करवा रहा हूं, मत करो। आपका पैसा है, आपको जहां मन करे वहां इन्वेस्ट करो, मेरे को उससे क्या लेना देना। लेकिन ये मत बोलो कि भाई हमें ट्रेडिंग मत करवाओ, ना ट्रेडिंग दो, हम सिर्फ फैंटेसी खिलाओ ना। बहुत लोग अब इंडिया में ऐसे हैं जो ट्रेडिंग से बहुत पैसा कमा रहे हैं। तो भैया मैं उनके लिए भी सोचता हूं, मैं सबके लिए सोचता हूं। फैंटेसी की पूरी वीडियो बनाई थी, आप उसमें से टीम उठा सकते थे। जब मैं अनश्योर हूं, मैं नहीं खेल रहा, तो मैं नहीं चाहता, अगर मैं अपनी टीम से पैसा नहीं लगा रहा तो आपका क्यों लगवाऊं। बिल्कुल सच बात बोल रहा हूं, नहीं बोल रहा हूं। देखो मेरी बात ना थोड़ी सी कड़वी लगेगी, लेकिन जब आप दिमाग से सोचोगे तो सच लगेगा। आप सोचो, जब मैं खुद फैंटेसी में एक मैच में इन्वेस्ट नहीं कर रहा हूं, जिसमें मैं अनश्योर हूं, मैं हार सकता हूं, तो जाहिर सी बात हुई ना, मैं आप लोगों के पैसे लगवाने वाला कौन होता हूं फिर जब मैं खुद नहीं लगा रहा। मैं हमेशा बोलता हूं खेलो उस बंदे की टीम से जो अपना पैसा खुद लगाए, और मैं हर मैच में अपना पैसा इन्वेस्ट करता हूं, या तो फैंटेसी में या ट्रेडिंग में, लेकिन ये देख के कि मुझे ज्यादा फायदा किसमें होगा, कौन से वाले मैच में। इसलिए आज वाला जो मैच है फैंटेसी और ट्रेडिंग दोनों के लिहाज से बहुत बढ़िया है, क्योंकि वानखेड़े स्टेडियम में मुंबई इंडियंस अपना मैच खेलने वाली है, सारा नीला नीला समंदर हो जाएगा। लेकिन हम लगवा लेते हैं एक फैन अटेंडेंस, आगे चल के लगवाऊंगा। उससे पहले सब क्या करें भैया, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं, फ्री में आपको स्मॉल लीग की टीम देता हूं। कल के बाद जो मेरी टिप्स देखने के बाद, मेरी प्रेडिक्शन देखने के बाद कम से कम मुझे दो हजार से ऊपर मैसेज आ गए, दो हजार से ऊपर कि भाई प्राइम पैकेज दे दो, मेंबरशिप दे दो, पैसे जो लेने हैं वो ले लो। अब आप सोचो मैं इन लोगों से अगर मान के चलो दस हजार रुपए भी ले लूं मैं इन दो हजार लोगों से, तो ये कितने हो गए? तो आप सोचो कि दो हजार लोग दस हजार तो नहीं देंगे, चलो हजार लोग तो देंगे। अब आप एक काम करो, हजार में दस हजार और जोड़ दो, <laughs> कितने हो जाएंगे? इतना अमाउंट भाई नहीं चाहिए। मैं जब आपको फ्री में सब कुछ दे रहा हूं तो उस चीज का मजा उठाइए, अपना मजा लीजिए, कुछ फायदा नहीं है ये पैकेज पुकेज में। और टेलीग्राम ज्वाइन करो, सब यहाँ फ्री मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल रखा है, कमेंट सेक्शन में मैंने कमेंट पिन किया हुआ है, जब आप उस पिन कमेंट में जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल का आपको वहां पे लिंक मिलेगा, जाइए और ज्वाइन हो जाइए हमारे टेलीग्राम चैनल में। और अगर आप चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं फैंटेसी डॉट काउंसिल पे, और ए के चौधरी जीरो एट मेरा है। और हाँ भाई, इस वीडियो में भी रहने वाला है एक लाख का मेगा गिव अवे, जिसका जवाब आपके देने पे कितना मिलेगा, तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस रुपए। और सुनिए जनाब, मेरी यूट्यूब टीम पूरी एक्टिव रहती है, वो लोग जो मैच के बाद कमेंट करते हैं मत किया करो, आपको बड़ा उल्टा उल्टा सुनाने को मिलती है, क्योंकि मैं पढ़ता हूँ उसमें बहुत गालियां बकते हैं भाई आप लोगों को लोग, कि इनकी वजह से हमारे आंसर छुप जाते हैं, इनकी वजह से टाइम होता है, क्यों गाली खाने वाले काम करते हो, मत किया करो। मैच से पहले कमेंट करो, जवाब सही देने की कोशिश करो और तीन लकी विनर्स लेके चले जाएंगे तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस रुपए। बहुत आसान सा सवाल होता है। और भैया आप पच्चीसवें मैच में जीत सकते हैं Mahindra Thar, KTM bike, iPhone, अगर आप हर मैच में पार्टिसिपेट करते हैं। इस चीज का ध्यान रखना। इसका पूरा क्राइटेरिया मैंने टेलीग्राम चैनल पर डाला हुआ है, वीडियो में कभी भी सवाल पूछ सकता हूं, तो मेक श्योर आप वीडियो पूरी देखें। और खेलना कहां पे है, MyMaster11 ऐप पे, जहां पे बहुत तगड़ा लीडर बोर्ड चल रहा है, सारी चीजें, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पिच रिपोर्ट देखते हैं। वानखेड़े का मैदान, ये एक सौ साठ सत्तर ना यहाँ का एवरेज स्कोर जो है ये एक सौ नब्बे से ऊपर भी पहुंच जाता है। वानखेड़े की पिच एकदम बेहतरीन पाटा विकेट रहती है। यहाँ पे हाईएस्ट टोटल देखिए दो सौ पैंतीस रन बना है और लोएस्ट सिक्सटी सेवन बना है।
यहाँ पे चेज तो सबसे बड़ा विनिंग फैक्टर है, क्योंकि जब आप देखेंगे 111 मैच में इकसठ बार चेज हुआ है, 50 बार डिफेंड हुआ है। और यहाँ पे मुंबई का फोर्ट्रेस इसको बोला जाता है और मुंबई यहाँ पे बहुत अच्छी क्रिकेट खेलती है, बहुत ज्यादा अच्छी। अब आप देखेंगे यहाँ टी ट्वेंटी स्कोरिंग पैटर्न क्या है, बिलो 150 यहाँ 26 बार बना है और 26 बार 150 से 170। अब आता है मजा, 170 से ऊपर 34 बार, 190 से ऊपर 25 बार। ये दोनों आंकड़े हमें क्लियरली बताते हैं कि ये प्रॉपर बैटिंग विकेट वाला मैदान रहने वाला है। ये चीज देख के हम चलते हैं थोड़े पिछले 3-4 मैचेस उठा के देखते हैं क्या हुआ था। तो यहाँ पे हैदराबाद ने 21 मई को 200 रन बनाए थे और ये 200 रन 18 ओवर में ही चेज हो गए थे। आप देख सकते हैं 18 ओवर में ही 201 का आंकड़ा छू लिया था मुंबई ने। 6 विकेट पेसर्स लेके गए और सिर्फ एक विकेट मिला स्पिनर्स को। और सेकंड इनिंग में तो भैया पेसर्स को विकेट ही नहीं मिले। तो सेकंड इनिंग क्यों? क्योंकि ड्यू फैक्टर आ जाता है। Do the do. 12 तारीख को यहां मैच होता है, एमआई बनाती है 218 रन, गुजरात 191। तो भैया यहां पे भी आप देख सकते हैं लगभग 400 से ऊपर रन बन रहे हैं। 5 विकेट पेसर्स लेते हैं, 8 विकेट इस मैच में स्पिनर्स लेके जाते हैं। ये थोड़ा ताज्जुब वाली चीज है। आरसीबी बनाती है 199, 16.3 ओवर में चेज हो जाते हैं 200 रन, 7 विकेट पेसर्स लेते हैं और स्पिनर को फिर मिलते हैं 3। तो ये देख के हम बोल सकते हैं कि हाँ, ये एक बढ़िया बैटिंग मजेदार विकेट है जिसपे रन बरसे भीगे चुनर वाली। लाइनअप चेक कर लेते हैं। मुंबई इंडियंस के लाइनअप में अभी भी स्काई थोड़ा दूर है। रोहित शर्मा, ईशान किशन जिन्होंने पिछले मैच में बहुत ही गदर बैटिंग करी थी, नमन नमन धीर ने काफी ज्यादा इंप्रेस किया, ये अच्छी बैटिंग करते जा रहे हैं। और तिलक वर्मा जो हमारे मुंबई और हैदराबाद वाले मैच के डिफरेंशियल पिक थे, जिन्होंने हमें बहुत मोटा पैसा जिताया था। फिर आते हैं हार्दिक पांड्या, टिमटिमाते डेविड। अब उसके बाद इस टीम की परेशानी शुरू हो जाती है क्योंकि इन पे बॉलिंग नहीं है। बेचारा आया था, क्या नाम है, क्वीना मपाखा, मपाखा आया और इसका करियर ही बेचारे का खत्म हो गया। पहले मैच में इतनी मार खा ली और भाई साहब बोल रहे थे मैं बुमराह से ज्यादा विकेट लेके जाऊंगा। कोई बात नहीं बेटे। पीयूष चावला है यहाँ पे, जसप्रीत बुमराह है, कोइट्जी हैं और शम्स मुलानी है। ये टीम देखने में बहुत ज्यादा स्ट्रांग तो नजर आती है क्योंकि इनका बॉलिंग लाइनअप अच्छा है, लेकिन मिडल ऑर्डर में अभी भी स्काई की कमी कहीं ना कहीं इस टीम को दिख रही है। आइए देखते हैं दो मैचेस इन्होंने कैसे खेले। हालांकि दोनों मैचेस हारे हैं और बड़े अच्छे डिफरेंस से हारे हैं। पहला मैच तो ये जीतते जीतते हारे 6 रनों से और दूसरा मैच 31 रन से ये हारे। ये तो भैया 277 वाला मैच था, इसमें तो who, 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 जो जो हुआ है हम बता भी नहीं सकते, ब्रूटल हुआ है। रोहित शर्मा पहले मैच में 43, दूसरे मैच में 26 run. Ishan Kishan 0 run 34 run, Naman Dhir 20 run 30 run. अब तिलक वर्मा के बल्ले से रन देखो 25 64। हार्दिक पांड्या 11 रन 0 विकेट 24 रन 1 विकेट। और हार्दिक पांड्या कोई कितनी भी गालियां दे ले हार्दिक पांड्या को, जब देश की बात आएगी ना, जब अभी वर्ल्ड कप आएगा टी ट्वेंटी, सब हार्दिक पांड्या पे ही काउंट कर रहे होंगे, ये भी मैं बता देता हूँ। तो मैं फ्रेंचाइजी ड्रिवन आदमी नहीं हूँ, मैं कंट्री ड्रिवन आदमी हूँ। मैं अपने देश के लिए पहले सोचता हूँ। ये फ्रेंचाइजी क्रिकेट तो होती रहेगी, आईपीएल चलता रहेगा। सब ये सोच के खेलो कि हार्दिक है तो अपने देश का खिलाड़ी, आप इसको गालियां बक रहे हैं, हार्दिक कहाँ पे है यार और हम कहाँ स्टैंड करते हैं। और मेरा ये नहीं कि मेरा हार्दिक के लिए कोई सॉफ्ट कॉर्नर है, जो रोहित को गाली दे मैं उनको भी यही बात बोलता हूँ, जो ईशान किशन को गाली दे मैं उन्हें भी यही बात बोलता हूँ। और सबसे बड़ी बात, जो विराट कोहली को गाली बकते हैं मैं उन्हें भी सेम बात बोलता हूँ कि भैया ये आपके देश के लिए खेल रहा है, आपके देश का नाम इस बंदे ने बहुत ज्यादा बार रोशन किया है। तो आप एक फैन है या एक इंसान है, वो सबसे पहले डिफाइन करें अपने लिए कि आप एक फैन है या एक अच्छे इंसान है, क्योंकि हार्दिक पांड्या को गाली देने का कोई मतलब बनता नहीं है। हाँ, अगर आपको बुरा लगता है कि हार्दिक पांड्या की कप्तानी में रोहित कैसे खेल सकते हैं, तो आपको यह भी पता होना चाहिए कि सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग, सौरव गांगुली जैसे बड़े दिग्गज प्लेयर महेंद्र सिंह धोनी की कैप्टनसी में खेलते थे, और फिर महेंद्र सिंह धोनी विराट की कैप्टनसी में खेलते थे और विराट रोहित शर्मा की कैप्टनसी में खेलते थे। तो इतना ज्यादा दिल पे लेने वाली बात नहीं है। टिम डेविड ग्यारह रन बयालीस रन, रोमारियो शेपर्ड को पिछले मैच में इंपैक्ट प्लेयर बुलाया, पंद्रह रन बनाए। कोइट्जी दो विकेट यहां, एक विकेट यहां। शम्स मुलानी जीरो जीरो, दोनों बार मार खाई और आज ये पक्का बाहर हो जाएंगे। चावला जी एक विकेट इधर, एक विकेट इधर। बुमराह तीन विकेट जीरो विकेट और क्वेना मपाखा जीरो विकेट इधर। दिवाल ब्रेविस की बात करते हैं जो पहले मैच में खेले थे छियालीस रन, और ल्यूक वुड दो ओवर में पच्चीस रन गायब हो गए थे। तो यही टीम रहने वाली है मुंबई इंडियंस की, ये ऐसा ही करेंगे। अब देखते हैं कैसा खेलते हैं ये जब भी राजस्थान के खिलाफ खेलते हैं। राजस्थान के खिलाफ तेईस की एवरेज है रोहित शर्मा की, और इस मैदान पे वानखेड़े पे जब जब खेले हैं चौंतीस की एवरेज से इन्होंने बाईस सौ से ज्यादा रन बनाए हैं। लास्ट पांच मैचेस छब्बीस तरतालीस एक सौ तीन दो पचपन, the man in form. Ishan Kishan तैंतीस की एवरेज दो सौ सत्तर रन नौ मैचेस में, इस मैदान पे पांच सौ बयासी रन चौबीस की एवरेज। पिछले मैच में अच्छे चौंतीस रन मारे थे ताबड़तोड़, उससे पहले जीरो जीरो बावन अट्ठावन। फिर आते नमन धीर जिनके दो मैच अच्छे गए, तीस रन बीस रन पचास रन बना लिए दो मैच में। पहली बार वानखेड़े पे उतरेंगे, देखेंगे कैसा खेलते हैं। तीन मैच में एक सौ पच्चीस रन बासठ की एवरेज है तिलक वर्मा की। जब इस मैदान पे आते हैं तो तीस की एवरेज हो जाती है। पिछले मैच में बहुत अच्छी चौसठ रन की पारी इन्होंने खेली और हमें काफी जिताया इन्होंने कॉन्टेस्ट, और पच्चीस रन उससे पहले मैच में। हार्दिक पांड्या देखो ये सबसे अच्छा खेलते हैं राजस्थान के खिलाफ, चार सौ चौदह रन बयासी की एवरेज है और ग्यारह विकेट भी इन्होंने अपने नाम करे हैं, जिसमें एक बार तो फाइनल में जब आरआर गुजरात खेली थी तो तीन विकेट लेके मैन ऑफ the match भी ले गए थे। वेन्यू पे सैंतालीस मैच नौ सौ बाईस रन और पैंतीस विकेट। हार्दिक पांड्या का ना मुंबई इंडियंस को जिताने में बहुत बड़ा हाथ रहा है, ये भी मत भूलना। मुंबई इंडियंस के फैन हो, भारत के भी फैन बनो, चौबीस रन एक विकेट, ग्यारह run zero wicket, zero wicket, दो विकेट, दो विकेट। फिर आते हैं टिम टिमाते डेविड की तरफ, तीन मैच में छाछठ छियासठ रन है और दस मैच में पैंतालीस की एवरेज से इस मैदान पे रन करते हैं, बयालीस रन, ग्यारह रन, आठ रन, सत्रह रन, इकतीस रन। और मैं मान के चलता हूं कि आज इस वाले मैदान पे काफी ज्यादा फायदा मिलेगा मुंबई इंडियंस को, क्योंकि अपने होम ग्राउंड पे आने वाली है। शम्स मुलानी इस मैदान पे नौ मैच में दस विकेट, पिछले दोनों मैच में ये विकेट लेस होके आए हैं आईपीएल के। जेराल्ड कोएट्जी पहली बार खेलेंगे इस मैदान पे, पहली बार खेलेंगे राजस्थान के खिलाफ, Good luck Coetzee. Jasprit Bumrah बारह मैच सत्रह विकेट राजस्थान के खिलाफ और इस मैदान पे उनतालीस मैच चवालीस विकेट इन्होंने ले रखे हैं। अब आप देखिए पिछले पांच मैच में zero three zero two one. Piyush Chawla बीस मैच तेईस विकेट, इस मैदान पे सोलह मैच में बारह विकेट, लास्ट पांच मैचेस में इनके अभी जो रिसेंटली दो हैं उनकी बात करते हैं, आईपीएल की डोमेस्टिक को भूल जाते हैं, दो विकेट। मपाका को खामा खा इतना मारा कि मैं मान के चल रहा हूं आज इस बेचारे को शायद बाहर का रास्ता दिखा दिया जाए, कोई बात नहीं, छोटा लड़का है, सही हो जाएगा, हो जाएगा, बाबू है। अब हम चलते हैं आगे की तरफ और देख लेते हैं क्या रहने वाला है लाइनअप राजस्थान रॉयल्स का। तो रॉयल्स के रजवाड़ों में जॉस बटलर, यशस्वी जायसवाल दोनों ओपनर आते हैं, फिर आते हैं संजू सैमसन जो मैंने आपको बताया थे पहले मैच में चलते हैं, उसके बाद पता नहीं कहां खो जाते हैं। रियान पराग जो बहुत अच्छी फॉर्म में है, सबको सरप्राइज किया है, किसी ने यकीन नहीं किया था रियान पराग जो कर रहे हैं। फिर आते हैं Shimron Hetmyer, Dhruv Jurel, Ashwin, Boult, Avesh, Yuzi, Sandeep Sharma. अब यहां पे मैं देख के कह सकता हूं कि मुंबई इंडियंस को थोड़ा सा एक अपर हैंड आएगा होम ग्राउंड का, और जो भी टीम चेस करने जाएगी फायदा तो है यार, क्योंकि ड्यू फैक्टर जब वानखेड़े में आता है ना और ऊपर से डायमेंशंस बहुत छोटी हो जाती है, वहां फायदा मिल ही जाता है। अब हम चलते हैं आगे की तरफ। राजस्थान रॉयल्स पहला मैच एलएसजी से जीते, दूसरा मैच डीसी से जीते, ये बारह रन से जीते, ये बीस रन से जीते, और डीसी बहुत अच्छा चेस करती हुई जा रही थी, वार्नर के विकेट से थोड़ा सा इस मैच में डाउन आ गए। यशस्वी जायसवाल चौबीस run पांच run, Jos Buttler ग्यारह रन ग्यारह रन, एकदम कंसिस्टेंट। सैमसंग बयासी रन पंद्रह रन, रियान पराग तरतालीस रन चौरासी रन, अश्विन एक विकेट इधर और पिछले मैच में उनतीस रन जीरो विकेट, और मैंने बताया था कि अश्विन इस मैच में विकेट लेस जाएंगे ही जाएंगे। ध्रुव जुरेल बीस रन बीस रन कंसिस्टेंट, हेटमायर पांच रन चौदह रन, संदीप शर्मा एक विकेट इधर जीरो विकेट इधर, आवेश खान जीरो विकेट इधर एक विकेट इधर, बोल्ट दो विकेट इधर जीरो विकेट इधर, युजवेंद्र चहल दो विकेट दिल्ली के खिलाफ और एक विकेट एलएसजी के खिलाफ। लेकिन नांद्रे बर्गर एक विकेट इधर दो विकेट इधर, तो बर्गर लगातार कंसिस्टेंट है। अगर अच्छे विकेट लेने में नाम करूं तो मैं चहल और नांद्रे बर्गर दोनों ही अच्छा करते हुए जा रहे हैं। अब यहाँ पे मेन बॉलर्स कौन हो गए इनके? बर्गर, चहल, बोल्ट, आवेश, संदीप। अब छठा बॉलर हो जाते हैं अश्विन, वो जब ज्यादा लेफ्टी बैटिंग करते हैं, मान लो अश्विन के आ, किशन के आगे आ गए, तिलक वर्मा के आगे आके बॉलिंग करा दी, तो ये सब चलता रहता है अश्विन के लिए, इसलिए इनके ओवर कभी सर्टेन नहीं रहते हैं। जॉस बटलर 10 मैच में 504 रन है, तिरसठ की एवरेज है। मुंबई के खिलाफ इन्होंने शतक भी जड़ा था, बहुत ही गजब। इस मैदान पे इनकी 35 की एवरेज है, 812 रन 26 मैच में। लास्ट पांच मैच में फ्लॉप रहे हैं, एक इनिंग को अगर मैं हटा दूं, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं जॉस बटलर के बल्ले से आज अच्छे खासे रन निकलने वाले हैं। हेड टू हेड में 33 की एवरेज, एक सौ उनहत्तर रन है यशस्वी जायसवाल के, और 35 की एवरेज है दो सौ छियासी रन के साथ आठ मैच में इस मैदान पे। इस मैदान पे शायद इनका भी एक शतक आ चुका है। ग्यारह, चौबीस, सत्तावन, तिहत्तर, सैंतीस, पिछले पांच मैचों में इन्होंने बैटिंग तो अच्छी करी है। संजू सैमसन तीस की एवरेज से मुंबई के खिलाफ छह सौ पैंसठ रन बना चुके हैं, तीस की एवरेज से सात सौ इकतीस रन इस मैदान पे ही बना चुके हैं। पंद्रह, बयासी, आठ, सत्तावन, चौबीस पिछले पांच मैच के रिकॉर्ड्स। रियान पराग पांच मैच में मुंबई के खिलाफ 59 रन है, इस मैदान पे सिर्फ 122 रन है बारह मैच में, लेकिन पिछले दो मैच चौरासी रन, तरतालीस रन, बहुत ज्यादा हाईली इंप्रेस अगर किसी ने किया है तो रियान पराग ने किया। शिमरॉन हेटमायर सोलह की एवरेज मुंबई के खिलाफ, चालीस की एवरेज इस मैदान पे आठ मैच में दो सौ नौ रन, तो इस मैदान पे आके अच्छा खेलते हैं। चौदह, पांच, आठ, सात, उनतालीस, बहुत ही खराब खेल के आए हैं पिछले पांच मैचेस। ध्रुव जुरेल एक मैच खेले थे, दो रन बनाए थे, इस मैदान पे भी इनके दो रन है। बीस, बीस, पंद्रह, नब्बे, उनतालीस, ये हैं इनके पिछले पांच मैच के रिकॉर्ड्स, जिसमें थोड़ा टेस्ट मैच भी इंक्लूड हो जाते हैं। रविचंद्रन अश्विन, वैसे तो इन्होंने बहुत मैच खेले मुंबई के खिलाफ पैंतीस, लेकिन विकेट सिर्फ अट्ठाईस ही ले पाए हैं। इस मैदान पे भी इनके कम विकेट हैं, क्योंकि ये विकेट जनरली स्पिनर्स को हेल्प नहीं करता। उनतीस रन, जीरो विकेट, एक विकेट, ये है इनके आईपीएल के पिछले दो मैच जो मैं आपसे ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं। बोल्ट दस मैच में दस विकेट, इस मैदान पे नौ विकेट, और अगर आपको पता हो ये पहले एमआई के लिए खेल चुके हैं तो इस मैदान को काफी ज्यादा अच्छे से ये जानते हैं। लास्ट पांच मैचेस में जीरो टू जीरो यही चल रहा है। आवेश खान तीन मैच में आठ विकेट, मुंबई के खिलाफ एक अलग फॉर्म में आते हैं आवेश भाई। इस मैदान पे भी छह मैच में दस विकेट है, तो एक की प्लेयर हम मान सकते हैं आवेश खान को, क्योंकि मैं देख सकता हूं कि आवेश खान के रिकॉर्ड्स अच्छे हैं दोनों तरफ। लेकिन यूजी के बहुत अच्छे हैं, अट्ठारह मैच में पच्चीस विकेट मुंबई के खिलाफ और सत्रह मैच में उन्नीस विकेट वानखेड़े पे, जहां स्पिनर को मार पड़ती है। तो ये आंकड़े समझाते हैं कि यूजी कितने अच्छे लेग स्पिनर है। दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट अभी तक पिछले दो मैच में ले चुके हैं। संदीप शर्मा, ये भी इस मैदान को बहुत अच्छे से जानते हैं, पंद्रह मैच में उन्नीस विकेट और इस मैदान पे दस मैच में ग्यारह विकेट, पिछले दो मैच में एक विकेट आईपीएल में अभी तक इनके नाम। तो ये होते हैं सारे रिकॉर्ड्स। इनके बीच में जो पिछला मैच खेला गया था उसमें दो सौ बारह रन बनाए थे आरआर ने। अब आप सोचोगे बहुत बड़ा स्कोर बना दिया, चेज हुआ होगा क्या? हुआ था। देखो मैंने आपको बताया ना, यशस्वी ने एक सौ चौबीस मारे थे, तो एक सौ चौबीस रन थे जायसवाल के, बटलर के अट्ठारह, सैमसंग के चौदह, पड्डीकल के दो, होल्डर के ग्यारह, हेटमायर के आठ और दो रन ध्रुव जुरेल के। ये स्कोर कम रह गया था, जैसे यशस्वी ने बैटिंग करी थी उससे तो बहुत ऊपर जाना चाहिए था। विकेट लेने वाले बॉलर जो थे मुंबई इंडियंस, एक जोफ्रा आर्चर, एक लिया था रायले मेरेडिथ ने, दो लिए थे चावला जी ने और तीन लेके गया था अरशद खान। अब ये चेस करने आते हैं। अब देखो मुंबई का चेस देखना, रोहित शर्मा सस्ते में आउट हो जाते हैं तीन रन पे। तीन रन पे आउट होने के बाद ऐसा ही लगता है ना फंस गई मुंबई। ईशान किशन तेईस गेंद में अट्ठाईस रन, तो दोनों ने कुछ खास स्टार्ट नहीं दिया। लेकिन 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 कैमरून ग्रीन छब्बीस गेंद चवालीस रन, उनतीस गेंद पचपन रन सूर्य कुमार यादव, इक्कीस गेंद तिलक वर्मा उनतीस रन और टिम डेविड ने इस मैच में चौदह गेंद में पैंतालीस रन मारे थे। और भैया होल्डर को मार मार के इसके होल्डर खोल दिए थे। आप देखना जेसन होल्डर तीन पॉइंट तीन पचपन ओवर लास्ट ओवर यही डालने आए थे, मुझे याद है। दो विकेट मिले अश्विन को, एक मिला संदीप को और एक मिला ट्रेंट बोल्ट को। उसके बाद होल्डर, कुलदीप सेन, चहल सबको इतना भुंडा मारा मुंबई वालों ने और दो सौ बारह का जो स्कोर था वो चेज बजा दिया था। तो ये हुआ था। बहुत सारी बातें हमने कर ली है। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा तो किस चीज का वेट कर रहे हैं जनाब? सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो। अगर आप लाइक करते हैं आपका पैसा लगता है, पैसा लगता है तो बता दो, मैं पेटीएम करवा देता हूँ, लेकिन पैसा लगता ही नहीं तो लाइक करा करो यार, दिल खोल के कमेंट किया करो। इतना जीत रहे हो, इतना पैसा कमा रहे हो तो लाइक में कंजूसी क्यों? हाँ अगर मैं आपको कहता भाई मुझे पार्टी दे दो, मेरे को कहीं खाने पिलाने को ले जाओ, तो मैं समझता हूँ उसमें आपका पैसा लगता है, आप उसमें कंजूसी करते। लेकिन लाइक में कैसी कंजूसी? तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और साथ ही साथ देखो फिर कितना मजा आएगा इस पूरे आईपीएल में साथ में। कर दिया ना सब्सक्राइब, चलो फिर लगे हाथ सवाल भी पूछ ही लेते हैं। देखो एक सवाल जो मैं लगभग सबसे पूछे ही जा रहा हूं, क्या लगता है कौन सा प्लेयर होगा हाईएस्ट स्कोर इस पूरे आईपीएल में, हाईएस्ट स्कोरर जैसे ऑरेंज कैप का विनर कौन होगा? ये तो ऐसे ही है, फॉर फन है। अब हम चलते हैं हमारे मेन सवाल पे जो आपको दिला सकता है तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस रुपए का नगद पेटीएम धन राशि। तो मेरा सवाल जो रहने वाला है वो बहुत आसान सा रहने वाला है, आपको बताना है MyMaster11 पर, या चलो ये छोड़ो, आज कुछ अलग करते हैं। ये मैं रैंडम सवाल पूछता हूं, देखो अपने दिल से जो भी आ जाता है। चलो आज आपको बताना है कितने बैट्समैन, कितने बल्लेबाज आज एलबीडब्ल्यू प्लस बोल्ड होंगे, आपको ये बताना है खाली, ठीक है, एलबीडब्ल्यू प्लस बोल्ड। और यहां पे एक और चीज करनी है, वो बॉलर जैसे मान लो आपने लिखे पांच होंगे बॉलर होंगे जो सबसे ज्यादा एलबीडब्ल्यू या वो लेंगे बुमराह, और पॉइंट्स देंगे MyMaster11 पे नाइन सेवेंटी थ्री, ठीक है, ऐसे होना चाहिए। कितने होंगे एलबीडब्ल्यू प्लस बोल्ड? टोटल पांच, और बुमराह सबसे ज्यादा करेगा और तिहत्तर पॉइंट MyMaster11 पे देगा। तो ऐसे इस फॉर्मेट में लिखिए, जिसका जवाब सही होगा ले जाना। देखो यार पांच छह हजार कमेंट्स होते हैं, दो तीन लकी विनर्स तो निकल ही आते हैं। कहीं कई बार सच बताऊं तो तुक्के वाला भी हो जाता है ये कि कोई तुक्का मार के चला गया, तो अपने तुक्के मारा करो, जिसका सही हो जाए वो मजा उठाओ जिंदगी का। आप देखते हैं कैसा खेलते हैं राजस्थान, मतलब रजवाड़े मुंबई इंडियंस के बॉलर्स के सामने। जसप्रीत बुमराह के खिलाफ हेटमायर ने चौदह गेंद नौ रन तीन बार आउट हो गए, और नबी तेईस गेंद उनतीस रन दो बार आउट हो गए। जॉस बटलर ने बुमराह की अट्ठावन गेंद में छप्पन रन बनाया, दो बार आउट हुए हैं। हार्दिक पांड्या की उनतीस गेंद पचपन रन दो बार आउट हुए हैं, और पीयूष चावला की चौबीस गेंद बत्तीस रन एक बार आउट हुए हैं। फिर आते हैं संजू के सैमसन, हार्दिक पांड्या की चौंतीस गेंद साठ रन दो बार आउट हो गए। जसप्रीत बुमराह की अड़तालीस गेंद उनचास रन दो बार आउट हो गए। पीयूष चावला की उनतालीस गेंद तिरसठ रन दो बार आउट हुए। यशस्वी जायसवाल, हार्दिक पांड्या, जसप्रीत बुमराह और रोमारियो शेफर्ड सबसे एक एक बार आउट ये हुए हैं। तो ये चीज देखने वाली है।
अब हम आते हैं मुंबई के बल्लेबाज और राजस्थान के बॉलर संदीप शर्मा वर्सेस रोहित शर्मा, बढ़िया लव स्टोरी है ये। चवालीस गेंद अड़तीस रन, पांच बार आउट किया संदीप शर्मा ने रोहित शर्मा को। शर्मा जी शर्मा जी भिड़ जाते हैं। अश्विन की 120 गेंद 110 रन, तीन बार विकेट। आवेश खान की तेरह गेंद ग्यारह रन, दो बार अपना विकेट दिया। हार्दिक पांड्या, युजवेंद्र चहल की बासठ गेंद अट्ठावन रन, तीन बार आउट हुए। आवेश खान की छब्बीस गेंद तेरह रन, दो बार आउट हुए। बोल्ट की तेईस गेंद चालीस रन, एक बार आउट हुए। अब ईशान किशन को देखते हैं। बोल्ट की तीस गेंद तैंतीस रन, दो बार अपना विकेट दिया। संदीप शर्मा की उनतीस गेंद अड़तीस रन, दो बार अपना विकेट दिया। और युजवेंद्र चहल की बत्तीस गेंद पचपन रन, तीन बार अपना विकेट दिया। वहीं तिलक वर्मा ने अश्विन की अट्ठारह गेंद में चौबीस रन तो मारे हैं, पर एक बार आउट भी हो चुके हैं। तो ये सारे मैचअप्स हैं जिनके बेसिस पे हम निकालते हैं कुछ हमारे की प्लेयर, जिसमें सबसे पहला नाम आता है हार्दिक पांड्या का। मैदान के खिलाड़ी अच्छे हैं और मैं मान के चलता हूँ एक फाइटर लौंडा है, चाहे कितने भी ये अभी खराब दौर से जा रहे हो। खराब दौर इसलिए नहीं कि बैटिंग बॉलिंग खराब है, खराब दौर इसलिए क्योंकि बहुत गालियां खा रहे हैं, ठीक है। dream11 पे 75% लोगों ने इन्हें सेलेक्ट किया है। चलो मैं एक चीज बताता हूँ, इन्हें गाली देने वाले जो लोग हैं ना, मैं कह रहा हूँ अपनी टीम में छोड़ दो, मत लो। सबको पता है पैसा भी तो जीतना है और पैसा जिताने वाला भी यही खिलाड़ी है, तो इसको गाली भी बकनी है, इस बंदे से पैसा भी कमाना है, ऐसे कैसे चलेगा दीदी, ऐसे कैसे चलेगा भैया। तो ये चीज ध्यान रखना, अगर आप हेट करते हो ना तो दिल से नफरत करो ना, छोड़ दो अपनी टीम से, मत लो, हार जाओ पैसे। मैं कहता हूं मेरे को तो अपनी टीम में लेना पड़ेगा और मैं तो स्मॉल लीग में सीवीसी भी बनाऊंगा, क्योंकि भैया ये बंदा पैसा भी तो जिताता है इतना अच्छा परफॉर्म करके। तो इन चीजों का ध्यान रखे। हार्दिक पांड्या को ठीक है गाली देनी है, फ्रेंचाइजी क्रिकेट है, अपना अलग रखे, लेकिन देश का खिलाड़ी है, ऐसा ना करे। और आज मेरे को लगता है आज ये अच्छा परफॉर्म करेंगे। फिर हम आगे चलते हैं जेराल्ड कोइट्जी की तरफ। ओवरऑल करियर में दो मैच में तीन विकेट इस मैदान पे पहली बार खेलेंगे। पैंतालीस परसेंट इन्हें सेलेक्ट किया, लेकिन अगर मुंबई पहले बॉलिंग करेगी तो कोइट्जी को मैं अपनी टीम में बिंदास रखूंगा। और जसप्रीत बुमराह, इन्हें तो रखना ही पड़ेगा, इनके लिए क्या कहूं, मुंबई पहले बॉलिंग करे रख लो, सेकंड बॉलिंग करे ड्रॉप कर दो, थोड़ा रिस्क भी तो जरूरी है। ट्रेंट बोल्ट का भी सेम सीन है, पहले बॉलिंग करे रख लो, सेकंड बॉलिंग करे छोड़ दो। और फिर आते हैं Jos Buttler, Jos the boss, दोनों इनिंग्स में मुझे लगता है अच्छा करेंगे, चाहे फर्स्ट इनिंग हो चाहे सेकंड इनिंग हो, बल्ले से अच्छा स्कोर ये देके जाने वाले हैं। अब हम आ जाते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन पे। हार्दिक पांड्या मैं आपको कहूंगा सबसे सेफ चॉइस है। उसके बाद आते हैं जॉस बटलर और यशस्वी जायसवाल, ये दोनों ओपनर में से ऐसा लगता है कोई एक या फिर दोनों ही बड़ी पारी खेलने वाले हैं। तो भैया जब बड़ी पारी हमें पता है खेलने वाले, तो क्यों ना किसी एक को कैप्टन वाइस कैप्टन में ट्राई किया जाए। मुंबई पहले बॉलिंग करे तो वीसी आप बुमराह को रख सकते हैं। ईशान किशन दोनों केस में वीसी अच्छे हैं, लेकिन युजवेंद्र चहल जब आरआर पहले बॉलिंग कर रही हो तो ही वीसी बनाना, वरना मत ट्राई करना ज्यादा, ठीक है। चलो अब एक बार देखते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड्स क्या है। उनतीस मैचों में सोलह जीती है मुंबई इंडियंस, तेरह जीती है राजस्थान रॉयल्स। अब यहाँ पे मुझे क्या लगता है, आज की मेरी ग्रैंड लीग प्रेडिक्शन कल देखी कितनी चामफाड़ प्रेडिक्शंस दी थी, एकदम genuine. Jos Buttler, Yashasvi Jaiswal, Tilak Varma, Hardik Pandya, Gerald Coetzee, Jasprit Bumrah, Yuzvendra Chahal, Avesh Khan, देखो डिफरेंशियल पिक भी दूंगा कुछ। और इधर से शिमरोन हेटमायर थोड़ा बहुत अच्छा करके जा सकते हैं। तो ये है मेरी आज, और संदीप शर्मा अगर राजस्थान पहले बॉलिंग कर रही होगी तो ये है। विन परसेंटेज अगर मैं दूं कि कौन सी टीम जीत सकती है, सबसे पहले चेस के साथ जाऊंगा और इस बार मैं मुंबई इंडियंस को थोड़ा सा एडवांटेज दूंगा ये मैच जीतने के लिए। और अगर मुंबई इंडियंस फर्स्ट बॉलिंग कर रही है, चेस करने जा रही है, तो मैं मुंबई के साथ रहूंगा, लेकिन अगर राजस्थान चेस करने जा रही है तो फिर तो राजस्थान को थोड़ा सपोर्ट मिलेगा मेरी तरफ से, ठीक है। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करके जरूर वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि अब हम बनाने वाले हैं हमारी स्मॉल लीग की बेहतरीन वाली टीम, ठीक है। तो चलो स्मॉल लीग की टीम बनाते हैं। अब स्मॉल लीग की टीम में मुंबई आरआर का मैच है, MyMaster11 पे मैं ये खेलने वाला हूं। सबसे पहले सुन लो आप लोग, इसमें ओपिनियन भी, ओपिनियन ट्रेडिंग एक तरीके से ये होती है कि आप किसको जिता रहे हैं, किसको हरा रहे हैं, आपको क्या लगता है कि आउटकम्स क्या होंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ओपिनियन, जब मैं इस पर टैप करूंगा, अब देखो दोनों ऐप पे एक जगह मिल रही है। आप दूसरे ऐप पे खेल रहे होंगे, ओबो शोबो जो भी है, अब आप क्या करें उस पर, उसे छोड़ दें, क्योंकि आप दो जगह टैक्स दे रहे हैं। अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आप मेरी बात को समझेंगे। इसमें पहले स्पोर्ट्स पे आइए, स्पोर्ट्स पे आने के बाद यहाँ पे आ गया प्रीमियर लीग का लाइव मैच, इस पे टैप करेंगे तो तीन मार्केट ऑलरेडी चल रही है। जैसे ये फुटबॉल वालों के लिए है, हमें तो अपना जी फुटबॉल वाले नहीं है, हम फुटबॉल वाले भैया दूसरी टीम बनाते हैं। हाँ, तो यहाँ पे हर तरीके, जैसे ये रहा मुंबई राजस्थान का है ये वाला मैच। अब यहाँ पे क्या चल रहा है कि 49 से ज्यादा रन बनेंगे पहले छह ओवर में, यस या नो ये सब कर सकते हो। मुझे लगता है यस, ये आप यस कर सकते हैं। और Mumbai to win against Rajasthan Royals, देखो अगर चेस करने जाए तो इसे नो करना, राजस्थान अगर चेस करने जाए, अगर मुंबई चेस करने जाए तो इसे यस कर देना, ठीक है। और इस ट्रेडिंग से भी आप बहुत ज्यादा कमा सकते हो अगर आप चाहते हो। अगर देखो इच्छा होती है ना कमाने की, अगर आपकी इच्छा है कमाने की तो आप इस ऐप पे फैंटेसी प्लस ट्रेडिंग दोनों खेलें, क्योंकि अगर आप ट्रेडिंग कहीं और करेंगे, फैंटेसी कहीं और खेलेंगे, तो फिर आपके साथ एक नुकसान है, आप दो जगह टैक्स भर रहे हैं। आप मान लीजिए यहाँ फैंटेसी में प्रॉफिट कमा रहे हैं, उस प्रॉफिट को या क्लैश होने के बाद जो कॉन्टेस्ट का पैसा वापस आ गया वो ओपिनियन में लगाना शुरू कर दो, ये फायदा होता है। दिमाग यूज करेंगे तो काफी ज्यादा है, सब यहाँ भेजेगा खेल। तो डाउनलोड करें MyMaster11, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है, कमेंट सेक्शन में मैंने कमेंट पिन किया हुआ है, कर लो और फिर देखो कमाई। तो बटलर, ईशान किशन, सैमसंग मैंने तीनों कीपर रख लिए हैं, बैट्समैन दो ले रहा हूं अभी, रोहित शर्मा, यशस्वी जायसवाल, तिलक वर्मा, तीन बैट्समैन से खेलेंगे। ऑलराउंडर में हार्दिक पांड्या, बॉलर में सात प्लेयर हो गए ना, बुमराह को रख रहा हूं, चहल को रख रहा हूं, बोल्ट को रख रहा हूं और कोइटजी को रख रहा हूं। मैं अश्विन को अभी प्रेफर नहीं कर रहा हूं अपनी टीम में। तो ये हो जाती है मेरी टीम। अरे यार क्या धांसू टीम बन गई, जिसमें मेरे कैप्टन रहने वाले हैं हार्दिक, क्लियर कैप्टन, और वाइस कैप्टन मैं बना सकता हूं बटलर को, क्योंकि बहुत अच्छे ऑप्शन है, या यशस्वी जायसवाल, किसी एक ओपनर की बड़ी पारी आएगी, आप चाहें तो जिसमें से किसी एक को बना सकते हैं। ये मेरी टीम रहती है। बाकी हम मिलेंगे सीधा इस मैच के फिर टॉस के बाद। लाइक करना ना भूले, कमेंट करना ना भूले और गिव अवे में जरूर पार्टिसिपेट करें।